हेलो दोस्तो मेरा नाह में लब सिंग उपस्वमीर सिंग और आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है दोस्तो मैं आज आपको डिटेल में बताने वाला हूँ टांस फ्यूजर वेस्टी 2 के बारे में कैसे इसको यूज करते हैं कौन कौन से इसके अंदर प्रिशेट हमें मिलता है कैसे कैसे इसके अंदर प्रिशेट है और यह वेस्टी जो है पावरफूल है यह नहीं है तो सारा मैं प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसको मैं प्ले करके भी मैं आपको प्रिशेट दिखाने वाला हूँ तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं देखे यह हमारा Transfuser 2 VST है ठीक है अब देखे इसका ये Factory है आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे Factory इसके अंदर दिए गए है जो इसके library आते हैं ठीक है अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर आपको बहुत सारे जो है कि यहां पर category by category आपको यहां पर देखने को मिल जाता है आप देखे यहां पर इसमें Drum Loops आजएद आपको यूज करना है जैसे अब Drum Loops पर यहां पर क्लिक करते हैं तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो Drum Loops लूप के अंदर जो है बहुत सारे यहां पर category आपको मिल जाएंगे कि तक यहां पर देखे यहां पर आपको देख्वान को Mayabel यूम मिल रहाए है वियलिम वान वयलिम टू वैलिम थ्री इ Mission से यह मिल रहहा है तिक है अब यहां पर देखें है इसका आपको व्यूम लिख आवाओ आपको तो इसके अंदर बहुत सारे बीपियम भी आपको मिल जाते हैं डारेक्ट और आप जो बीपियम सेलेक्ट करेंगे वह बीपियम आपको इसके अंदर सो भी हो जाएंगे ठीक है तो सबसे पहले मैं देखें यह संतावन वाला को यहां पर इस फॉल्डर को आपन कर दाओं तो कर दोります देखे तो बहुत सारे इसके अंदर जो है कि यह भीष्टी मैं बता दू पहुती पावर्फुल भीष्टी है इसके अंदर आप बेसलाइन, कॉर्ड बेस यदि आपको कोई नॉलेज नहीं है, म्यूजिक आप नहीं जानते हैं आप सिर्फ रिदम को बिचाईए और अपने हिसाब से इसके अंदर कॉर्ड बेस सब कुछ आप लगा सकते हैं एक प्रोफेशनल म्यूजिक आप इससे किरियेट कर सकते हैं, इसके अंदर बहुत सारे प्रिसेट दिये गए हैं इन दूस्के आप देख सकते हैं यहां पर सेथली लूप सी वेगारा इनकी की बार ईसके अंदर हम आप संदर क कल में दिखा दिया रहीं आप देख सकते हैं मान पको यहां पर क्या लगाना हाँ बॉस्त है कि अब करते हैं कि इस तो नहीं इस तो नहीं मगर। कि इस तरह से आप इसमें अपना सॉंग भी बना सब्सक्राइब कर ऐंसके अंदर देखते हैं तो मिवूझ सारे प्रेटर्न दीये गए हैं अप यहां अमन Code आप मिश्क कर सकते звORE देखते हैं और आपको कौन-कौन से लूप्स मिलते हैं तो आप देख सकते हैं इसके अंदर कितना जावरदस्त वीट है अब यहाँ पर देखे आपको बहुत सारे के अंदर मिल जाते हैं ठीक है तो हमने यहाँ पर ड्रम्स करते सेक्शन को हमने यहाँ पर चेक आउट कर लिया उसको देखे यहाँ पर एलेक्ट्रिक आपको यहाँ पर जो है कुछ लूप्स मिलेंगे इसको हम यह वाला फॉल्डर को आपन करते हैं अब सुनिए यह कैसा है यह यह बेस में भी यूज़ कर सकते हैं बहुत सारे इसके अंदर देना है अब देखिए यहां बेस्स एकस्ट्रिक आपको यहाँ जाओं अब देखिए यहां base section में जाते हैं, जैसे कि आप किसी भी song में आपको base बनाना है, तो आप song के हिसाब से बहुत सारे loops, base case में बने बनाए हैं, ठीक है, आपको creation भी आप कर सकते हैं, या उसको बना भी सकते हैं, या जो बज रहा है तो उसको आप read भी कर सकते हैं, वो मैं आपको यहां पर BPM भी show होगा, यदि अब direct BPM लगाना चाहते हैं, तो perfect लगा सकते हैं, या तो आप यहां से change करेंगे, तो automatic यह BPM को select कर लेगा, उसी BPM में यह play होगा, तो चलिए base देखते हैं पिरक ऩलिए को सकते हैं जिस्तों यह हुई बेस के आप देखिए यह हमारा फिरिशेट है ठीक है देख सकते हैं अब हमको इसके जो इसका प्रेटन जो बज रहा थे इसमें कुछ चेंजेस हमें लाना है ठीक है तो वह हम कैसे लाएंगे सीधा इसको हम यहां पर डेक अड्रॉप कर देंगे डेक अड्रॉप जैसे हम करेंगे देखिए इसमें जो बना हुआ है वह आपको यहां नीकी देख रहा हूँ पैनर रॉल में यह इस टाइप का बना हुआ है अब यहां से पहले इसको सूनिए उसके बाद आपको पताच लग चलिए हम यहां से लेकर देख सकते हैं अब देख हैं इस नोट्स को हम आगे पीछे यह अपने हिसाब से कम चाधा चोटा बड़ा कर सकते हैं देख सकते हैं यहां से यदि आपको साउंड को परिवतन करना है तो आप अपने हिसाब से यहां पर आप स्केल को इसका जो है वो चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से आप इसमें इडिट कर सकते हैं तो इसको प्ले करके देखते हैं तो इस तरह से आप यहां पर इसमें चेल्जेस कर सकते हैं इसको आप यूज में ले सकते हैं फिलाल मैं इसको यहां से हटा देता हूं अब देखते हैं इसके अंदर तो बहुत अच्छे इसके अंदर बेसेश मिल जाते हैं ठीक है अब मैं बैक आउंगा ठीक है अब यहां पर दिखिए आपको इसे की कुछ हिट के सेम्पल्स चाहिए ठीक है यह लूप चाहिए अपने ट्रेक में हिप हीट है भी यूज कर सकते हैं इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यह देखे यह हैं अब किसी सांग में सुनते होंगे सबसे ज्यादा यह यूज होता है देख सकतें अन्डिंग में भी तो यही वेश्टी का यह sound है, यह sound तो बहुत खापी ज्यादा popular है, आप जान गए होंगे, मैं इसको प्ले किया, एक बार फिस्टे बजाता हूं, प्लेच सकते हूं अब देखिए, हमको इसके अंदर जो है कुस भोकल्स वेगरा सब कुछ मिल जाता है, आप देख सकते हैं, आप यहां पर सीन्थ पैड भी है, देखते हैं, सीन्थ पैड पर क्लिक करते हैं, उसके बहुत देखते हैं आप म्यूजिक का पूरा काम इससे कर सकते हैं, ठीक है, अब बात आती है, हमें यहां पर देखे, आपको यहां पर बेस्ट्रेक्स मिल जाएंगे, इसके अंदर इसके अंदर भी, आपको mix, drum, loops, यह सारे मिल जाएंगे, अब बात आती कि हम भाई, इसके अंदर जो है, में गितार का कोई pattern को यूज करना चाहते हैं, ठीक है, अब हमको chord लगाना है, तो chord लगाना कि इसका, आप देख सकते हैं, यहां पर, string बगर का भी loops आपको मिलेगा, चलिए देखते हैं, यहां पर देखें, इसका scale भी यहां पर आपको so कर देगा, यह कौन से scale में है, बजा हुआ, तो आप उस scale से इसको लगा सकते हैं, यह कौड के तरह आप यूज कर सकते हैं, इसमें scale बताया गया है, आपका जोन सा scale है, आप direct drag and drop करके इसको लगा सकते हैं, यहां सोरी मतला आप record कर सकते हैं, यह scale में बज रहा है, यह आपको scale change करना है, तो फिर आपको सीधा यहां पर drag and drop करना है, इस तरह से, यहां पर दे select करके scale को भी आप यहां से कम या ज्यादा कर सकते हैं, अपने हिसाफ से scale को बढ़ा गटा सकते हैं, इस पूपर नीचे करके select करके आप बढ़ा गटा सकते हैं, तो यह हो गई, आप चलते हैं, देखिए इसके अंदर बहुत सारे आपको जो है तो यह बहुत ही ज्यादा पावर्फूल वेस्टी है, ठीक है यह बहुत है, यह बहुत है, यह बहुत है, यह बहुत है, तो यह बहुत है, आप बहुत है, अपने हिसाफ से इसको settle कर सकते हैं, बना सकते हैं इस VHT plugin के मदर से, अब देखिए यहापे chords के भी कुछ preset दिये गए हैं, तो आपको जैसे chord direct लगाना है, तो आप इसके भी chord लगा सकते हैं, इसमें भी preset दिये गए हैं, चलिए हम सुनते हैं, इधर आपको BPM मिल जाएगा, ठीक है? तो आपको कर सकते हैं, इसमें सब्सक्ट कि लिखावाय यह रोली इसमें सब्सक्रेश इसमें साबदेके, इक हावाय यह रोलीग, इसमें जापको BPM मिल आपको BPM मिल जापको स्ट्रिंग है ठीक है यह सेम्पल पैट्स है सारे इसमें लिखे के यह रिदम स्कॉट्स है तो आप इससा से यूज कर सकते हैं और इसके अंदर आपको गितार्स के भी मिल जाएंगे देख सकते हैं इसके अंदर आपको कुछ वोकल वेगार मिलता हैं देखें वोकल भी आप इसका यूज कर सकते हैं पहुत सारे इसके अंदर जो की वोकल इफेक्ट वेगार भी आपको मिलते हैं ठीक है और यहां पर आप सिंथ पैड वेगार सब कुछ इससे लगा सकते हैं ठीक है आप देख सकते हैं आपको यह यह हम सुनते हैं आप यहां पर देखें गितार के भी कुछ लूप दिए गया है तो यहां पर देख सकते हैं आपको तीन वेल्यूम इसके अंदर मिलेगा तो सबसे पहले फर्स्ट वाला वेल्यूम में देखते हैं कैसा है आपको यहां पर देख सकते हैं तोď इसके अंएं बहुत सारे दिए गया है ठीक है ? और हम देखते हैं यहां पर कितार वाले स्कर्ण में जाते हैं और दूसरा वाल घो इसके अंदर हैं वह भी कि आप कोडिंग के लिए कोई अलग गीतार्स भीस्टी यूज करते हैं तो वह आपको इसमें नहीं करने की अबसकता है इसी से ही आपका सारा काम चल जाएगा अब देख सकते हैं अब कुछ गा भी सकते हैं अपने इस तरह से इसके अदर बहुत अच्छ अच्छे आपको लूप्स मिल पड़े हुए हैं जो कि आप मुजिक प्रोडक्शन में यूज कर सकते हैं आपका टाइम जो है बहुत इसके इनलेक्ट्रिक्स लेख सकते हैं जो लूपस यह वहां तो आपका काम जो है बहुत एजी हो जाएगा और बहुत सारे इसके अदर प्रोड वेगरां दिए गए हैं अपर सकते हैं अच्छी तो म्यूजिक पॉडक्शन में आप इसका यूज ले सकते हैं काफी अच्छा वेस्टी प्लगिन्स है और जो की बड़े-बड़े म्यूजिक डियरेक्टर है इस प्लगिन्स का यूज करते हैं और इसके अंदर बहुत सारे प्रिशेट दिये गए मैं पूरा को एक्स्प्लेट करूंगा तो वीडियो बहुत जादी लंभी हो जाएगी तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूं और इसको आप इसी प्रकर से रिकार्ड कर सकते हैं कोई इसू नहीं जो कि अधर भ्यस्टी आप यूज करते हैं उसी तर से आप इसको य यहां से आप सेलेट करके यूज में ले सकते हैं इसके अंदर बहुत सारे ओप्सन दिये गए हैं आप देख सकते हैं यहां भी आपका जो मास्टर पैनल है उसको आप इसमें रखना चाहते हैं अपने हिसाब से यहां आप देख सकते हैं और यह जो है आपको प्ले नोट मि जो भी करना है तो अपने इसे आप से कर सकते हैं यह मेलोडी पाट के लिए जेख सकते हैं काफी अच्छा यह वेश्टी ब्लागिन्स है इसका आप यूज करके एक अच्छा म्यूजिक प्रोडेक्शन कर सकते हैं तो आज के वीडियो में इतना ही मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में एकिसी लग कर बताईएग और अपना ख्याल रखियागा थंड काफी ज्यादा बड़ी है हमारे अदर आप लोग के अदर कैसी ठंड है हमें कोमेंट में बताईएगा ठीक है घर में रहें स्वस्थ रहें और ठंद से बच के रही है ठीक है तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में आप वीडियो दिखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद